वाही गुरु जी का खालसा शिरी वाही गुरु जी की फते साखीतन शिरी गुरु गोविन सिंग जी कलगी तर जी पाथशाई दसमी जिस वक्त नांदपूर विच बैठ्यानू सिखानी शिरी गुरु तेग बहादर जी दा सिर दिता तकलगी दर जी पिता दा सिर देखके ए अवाज कीती तेग बहादर के चलत पयो जगत मैं सोक है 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 सब जग पयो जै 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 सुरलूक पुना तरम हेत साका जिन किया सीस दिया पर सिरर ना दिया साधन हेत इती जनकरी सीस दिया पर सीना उचरी इतियादिक वाक रहे फिर सीस नू लेकर गुरु साहिब ने विदी पूर्वक ससकार कीता ते आप गुर्याई दा कारबार करन लगे ए गुरु साहिब पो सुधी सत समत सतारा सो बत्ती विक्रमी नू शिरी गुरु ते गभादर जी दे कर पटने शैर विखे पर गट होए ते समत सतारा सो तेई विक्रमी मगर सुधी पांजनू गुर्याई पाई अते अदबुको तक दिखा के सारी उमर ब्यारी बरस दो मही ने कट पोक के सतारा सो पेहंट विक्रमी कतक सुधी पांजनू शिरी अपचल नगर विखे जोती जोत समाई दुनिया पारवेच शिरी गुरु गोविन सिंग जी दे नाल दी कोई नजीर नजर नहीं हो दी जैसा के इना कार दखाई इना गुरु साहिबाना जीवन चरित्र इतना है के जेकर इड़नी बड़ी एक होर जनम साखी बन जाए ता भी न मुक्के इसलिए इना दे जनम तो लेके सारे दे सारे प्रसंग छट दिते हन प्रंतु एक प्रसंग चमकौर वाड़ा मेरे पासों छट्ड़या नी जन्दा ते उ बार बार या आदाम दा है इसलिए केवल ओ प्रसंग विखाके इस पुस्तक नू संपूरन किता जाएगा इस तो पहला कि मैं चमकौर दा प्रसंग दसा एवी आखे बगेर नी रह सकदा कि जैसा प्यार शिरी गुरू साहिब जी नू हिंदू ता रम्दा सी वैसा होर किसे नू अज तक नी हुया उनना दे कम तसरे हन क्यों हुमेशा जालमा दे वरुद रहे जेकर एक कहिए क्यों मुसल्मान कम दे वरुद से ता भी नी क्योंकि जेकर उनना दे वरुद हुन दे ता पंच सो पठान दामले दे नौकर ना रख दे ते जेकर हिंदूआं दे निरे पक्खी हुन दे ता मसं यह था शिरी मुख्वाक बजित्तर नाटगवेच हम एह काज जगत्मों आये तरम हेत गुर्देव पठाए जहां तहां तुम तरम बिथारो दुष्ट दोखियन पकड़ पचाड़ो एह काज तरा हम जनम समझ ले सादू सब मनम तरम चलावन संत उबारन दुष्ट सुबन क मूल उपारन इत्यादिक शिरी गुरू कल की तरजी जिस काम वास्ते अकाल पुर्खदी तरफों आये सी उसे काम नों पूरा करन दे फिकर दे वेच लग गए ते गदी पर बैठ देए सरब खाल से रूह कम दे देता के जो सिक साड़े वास्ते चंगा कोड़ा ते चंगा शेस्त्र लेवे आवे ओ असी असी उस्तों बहुत खुश हो मांगे एस हुकम नों सुनके सब संकतां दूरो दूरो शेस्त्र कोड़े लेओं लगियां ते माराजी ने भी जंग दे समान महिया कराके फौजी परतियां करनियां शुरू कर देतियां एसे हुकम नों सुनके स नमत सतारा सो सैंती बिक्रमी देविच असाम दे राजे तरम राई दा पुत्र रतन राई जो के श्रीगरुतेग भाद दरजी दा सिक सी श्रीकल की दरजी दे पास अनंद पुर्विक एक पंच कला शस्तर जिस दी कला दुबॉन दे नाल बर्शी बंदूख पेशकश बाजी पस्तौल गुर्ज पांच अत्यार बान जन्दे सी पेटा वास्ते ले आया ते चंदन दी चौंकी जिस पर इश्नान दे वक्त चार पुतलियां हाजर हो जन्दियां सी ते पांच द्रियाई कोडे एक परशादी हाथी सब कुछ सिख्या होया सी ए वी पेटा ले आया जो ग गुरु साहिब दे पास काफी तादाद फौज दी हो गई तना उन्ना ने जालमा दे मुकाबले वास्ते कमर बदी प्रांतु गुरु साहिब ने ए सोच्या के हिंदू कौम ऐसी गिर गई है जो ये मुसलमाना दा नाम सुनके डर दी है इस विच मुकाबले दी ताकत ही नह ता एक तीसरा पांच खालसा रच के ना दुष्टां दा नाश करिये एही सोच के गुरु साहिब ने केसगर दरवार लगा के समत सतारा सो छ्याली बिक्रमी एक विसाख नू खालसा रचया सारी फौज दे विच्चो पहले दिन पांच सेंगी तलवार दे हेट से रदनवा चमक दी तलवार ते लाल अखा नू देखके बहुत लोग खिसक गए प्रन्तु सबतो पहले पाई दया सिंग जी खत्री ने उठके आख्या हे पगवान सिर्ता उसे दिन दे चुके जिस दिन आप दे सिख बने गुरु साहिब उसनों कनात दे अंदर ले गए ते एक पासे बठाके एक बकरा चटका के लहूदी पे जी तलवार नू लेके बाहर आए ते बचन कीता कोई है सिख जो सिर्देवे फिर पाई तरम सिंग जी जट खड़ा हुया एदनी फिर हिमत सिंग जी करह उठया ते फि गुरु नानक साहिब जी दे वेले एक गुरु अंगद जी ही साबत रहे सी ते हुन तां पांच साबत रहे ने असी प्रोसा कर दे हां के मारांगे जालमा दुष्टा नू एक है के आप अपे अमरत शकाया ते फिर उन्ना नू शकाया ते रैत दसी फिर उन्ना तो आप अम यथा वार पाई गुर्दास जी दे विच्चूं। जेकर गुरु गोबिन सिंग जी हुंदे ता आज एक भी हिंदू नजर ना होंदा प्रांतु अफसोस के जिस गुरु साहिवने साधी खातर पहले अपने प्यारे पितानु करभान कराया फिर शाही समान सारे दा सारा लोटा देता जिसने अपने जिगर दे टोटे गुलाब दे फल छोटे-छोटे साहिवजादे अपनिया खांदे सामने तलवारा दे नालशी दूंदे वेखे जिसने दो छोटे-छोटे साहिवजादे कंद विच तर्म रख्या वास्ते चिने जान ली दिते जिसने लखा ना मुकाबला एक-एक नल कराया जिसने अपने प्यारे सि इंदेन पन्च पन्च चुले अमरीत देपी आके मुड हरे किटा जिसने अपनी सारी उमर दुख थे पुकच गजारी जो साडेली नंगे पैरी चाड़ियां थे पहारियां छ फिरदा रया जो साडेली कारचाड के वतनों बेवतन हुया जिसने सवाए एक अकाल दे होर के से नू ना पुजाया जिसने बकरियां ते चिडियां चो शेरां ते बाज़ां दा शिकार कराया जिसने विचारे जट गरीबा नू राज दुआया साच पुछों ता पहरत दा डुबा जहाज किनारे लगाया ते तुसां उस दा की कदर पाया प्यारे पाठक गुरू साहिव दे उपकारा दे दुखा दी एक लम्मी कहानी है जिसे लिखन दे ली मैं ताकत नहीं रख़दा ते ना ही इत्थे गुंजाईश है इसली मैं अपने उपर ले इकरार बमूजम गुरू साहिव दा एही जग अपने आपनो आपनो सुना के ए परसंग संपूरन करांगा आप ज़रा तेहां दे के सुनो क्योंकि गल सुनवाली है चमकौर दा जग चमकौर दा जग इस जग तो पहला कही जग हो चुके सी ते कई वारी पहाडी राजे बाई तारां दे एकठे होके भी गुरू जी दे नाल मुकाबला कार मुड़े ते बहुत सारी आं फोजा और रंग जेब निया भी गुरू साहिब दे हत्थों काईल हो चुकी हैं सन गुरू साहिब दे तीर दो दो को उस तक मार गर दा सी इसलिए एक तीर वी ते चाली जाली नू मार दा सी इस वक्त तो रंग जेब ने लहौर ते सुबे दिलावर खां ते कश्मीर दे सुबे जबरदस्त खां ते पिशावर दे सुबे नजावत खानू तकी दी हुकम लिख्या किता अनू कोई बर्स लड़दया हो गए अजे तक थोड़े थोड़े जैसेंग कापबू ना आए बहुत जल्द मेरे पास गुरु गुविन सिंग ने पकड़ के पेज जो नहीं न तो अनू भी नुकसान पहुचाईगा इस हुकम नो सुनके सुब्या ने फौजा ने पिंडा ने पिंड कठे कर ले ते अफसोस पहाडी राजे भी सारे थे सारे डर्दे मारे मुसलमानी फौज दे नाली शामल हो गए इस सारी फौज राल के दसक लख हो गई ते नंदपुर दे चारों तरफ आ उतरी ते दस दस कोस तक केरा कतलया गुरू साहिब दे पास केवल दस जार से कसी जो अंदर केरे गई ओड़क बाई जेट सम्मत सतारा सो एकाहट विक्रमीनूं कटां दी तरह दुश्मनाने किले दे उत्ते हला कर दिता जदो नेडे आये ता सिंगाने बाड़ चाड़नी शुरू करती बेशुमार शत्रू थाएं रखे इसे तरह बहुत हले किते पर किला ना टूटया अकर केरा पाके बैठ गए ते कास दाना अंदर जाना सारा गुश्बंद कहता यद भी किले दे अंदर बहुत समान जमा सी पर पंच मिने तक केरा खत्र कात्र रखने ये सब जखीरा मुक गया मुठी मुठी कच्चे शोले जबके सिख लड़दे रहे ज़तों गुरू साहिब ने देख्या के होने थो निकलना मुश्किल है ता सब खजानने बरतन तोपांच जम्बूरे दर्यां सातलोस दे विच सटवाते हाथी कोडे बैल उंट बहुत पुखी मार चुके सी ते बाकी जो मरन वाले देखे सो दून कहलूर दी तरफ तोरते गुरू साहिब हर एक दे मोर्चेच जाके होसला देके लड़ों दे रहे ते सिख भी जानना तोड़ तोड़के लड़े रहे पर पुखने सब नू व्यक्ल कर दिता सी उद्र साही अफसर ते राजे भी लड़े लड़े बहुत अंगा गे देश बरवाद हो गया दाना कास्ता बिले एक पल भी राम दाना गुजरे हर वक्त चिंता ही लगी रहें दी इस करके उनना ने फ्रेव इस तरह किता कि एक पत्र का एक मजमून लिखी जो तुसी अपने माल जाननों लेके किते चले जाओ असी तो अड़े माल जाननों नी छेडागे तो अनू अपने कुरान दी कसम है ए पत्र का वकील दे हाथ गुरु साहिब दे पास पेज दी यदपी गुरु साहिब ने उनना दी कसम पर इतिबार ता ना किता प्रन्तु मसंदा दे सिखोने ते माता साहिब दे सिखा ने बहुत हट करके किया कि जे कर तुसी किला नी चाड़ दे ता असी अपने आप चले जावांगे उन साथों पुखे मरके लड़या नी जानदा फिर गुरु साहिब ने आखिया कि पांच दिन तक तुसी होर अखे सोखे होके लड़ो शाही फौज अपे चली जाए पारबरदारी वास्ते उंट खतर खत्चर गड़े पेज देवो असी किला चाड़ दे हां उनने बड़ी खुशी मनाई ते बहल गड़े पेज देते गुरु साहिब ने टुटे तोब्रे काठियां ठीकरे पत्थर बोरियां चपरके बैला दे उपर लदवा कर राद दे सम समझाया जिस करके होर दो दिन तक सिख लड़ दे रहे पर पुखेते जंग दे दुखाने सिखानों ठैरन ना देता ऐसे लालच होए जो आप तो आप किला चड़नों त्यार हो गए जद गुरु साहिब ने दिख्या कि सिख नी ठैर दे ता ए फरमाया कि जेकर तुसी मेरे अखे नी लग दे ता ए लिख जाओ के असी गुरु के सिख ने जो इसे तरह दो सो सिख बिदावा लिखके चले गए गुरु साहिब ने विदावे वड़ा कागज ते नेम कसम वड़ा कागज दू में अपनी जेवच पाले ते पंद्रा मगर सम स्तारां सो इकासट दोले ते पोथिया दे गड़ पर के पाई तरम संग मौकम संग इशर संग मिलखा संग जवार संग अदिक सरदारा नो दो सो सिंगा दे नाल दे के सिर मौर राजा दे राज दे तरफ तोर देता अती गुलाव राईश याम नो चिठी दे के राजे दे पास पेज्जा फिर अनने खबर पाके हला कर देता बहुत फोज जाते के ले ने शेहर लुटन जा पई बाकी दी सब फोज गुरु साहिब दे पिछे ताई जद गुरु साहिब जी तनौल का की रतपुर लंग के सरसा नदी दे नजदी कायता नदी चड़ी होई सी इस करके सब असबाब डोल गड़े रुक गए इतने नौ पात्षाही फोज आप उंची गुरु साहिब ने साहिब जादे अजीत सिंग दे समेथ कई जगा सिंगा नौ लड़ाकर वेरिया नौ बहुत देर तक रुक या पर नदी नौ किसे नौ पार ना होन देता पर अनेक सिंग तलवार ते नदी द कितार दे विची बै गए असपाब दे परे होई गड़े लुटे गए माता साहिबां दे रत डोले उथे ही रह गए माईया नौ बड़ी मश्किल दे नार सिखाने पार किता जिदर जिसदा मू हो गया उदर ही गया एक नौ दूसरे दी संबाल नहीं रही सी वड़ी माता ज दोमें साहिब जादया नौ एक ना खचर पर चड़ा के करदा नौकर सोया ब्रह्मन अपने पेंड खेडी जो के मुरिंडे दे पास है ले गया उथे जाके पापी ने लाल्च वदरे तुर्का नौ पकड़ा देता गुरू साहिब दे दोहा मैला नौ मरदावें पेस कराके जवार संग आधिक दिली दे विच अपने कार लेगे इना दे नाल बीबी पागो दोमें टैलना आते पाई मनी संग जी गई एदर गुरू साहिब दोमें वडे साहिब जाद दे दया संग आधिक सो वार संग दे नाल नदी पार होके रुपड नौ आए इथे भी रुपड ये पठानना ने इना नू केरना चाया पर गुरू साहिब उनना दा मूँ मोड के अगे लंगे ते दू आजरे बामवन माजरे नू होके चमकौ और पिंडी दे एक कच्ची गड़ी दे विच दिन दे वक्त जावडे पर इथे पॉंचन तक गुरू साहिब दे पास सिर्फ चाली सिख ते साहिब जादे ही रह गए तिसे ते बाकी सिखाने समेथ एक पहाडी दी आड़ एक पाई उदह सिंग बड़ी देर तक लड़के शहीद होया इस करके गुरू साहिब जी दे पिछे फौज ना गई जद सुबस रहेंद ने उदे सिंग दा सिर्फ देखे ताक है के एक गुरू नहीं तद शाहिव पोज ख़वर पाके चमकौर दी तरफ आई तद गुरू साहिब ने इसे तरह लड़ाई करने शुरू किती के एक सिंग नू बाहर निकालनते हो कईया नू मारके जद शहीद हो जावे ता उसे तरह दूसरे नू मैदान जंग दे विच पे जन जद इसे तरह लड़ देयां दो तीसरा पहर हो गया तां सिंग भी बहुत थोड़े रह गए जदो गुरू साहिब जीदे वड़े साहिव जादे जीत सेंग ने हाथ जोड के आख्या आग्या मंगी तां गुरू साहिब ने बड़ी खुशी नल पिठ ठोक के अख्या है पुत्तर खत्रीदा तरम है के राण विच पिठ ना दिखावनी ते तरम दे वास्ते ए मिथ्या स्रीर देकर सुझस खटना तब साहिब जादे ने बड़ी खुशी दे नाल कदम उठाया अते साहिब सिंग म जफर अली खां ते नूर खां तिन्ने सरदार आपड़े साहिब जादे दा जंग दे खन वास्ते अंदरों गुरू साहिब ते वारों वड़े वड़े लोक उच्छी जगा बैठ गए वाववा दी अवाज जुजाओ बाजे दी गाज तलवारां दी चमक बिजलियां दी दिखाई दे रही सी सूर में जेओं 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 जखम दा स्वाद चकते तेओं तेओं अगे नू पैर रख दे सी इस परकार अने कानू मार के पुर्जे पुर्जे होकर तिन्ने शहीदियां पा गए जदों वड़ा पाई शहीद हो गया ता छोटे साहिब जादे जोटी यही तलवार पकड़ाई ते मत्था चुम के पिठ ठोक कर आख्या के बेटा जाओ और दुश्मना नू मार के शहीद हो जाओ छोटा साहिब जदा जद उठके चलेया ता मुसल्मानी फौज नू जो कालियां कटा दी तरह उमड रहे सी देखके देहल गया ते पिछ प्रशे मुड़के गुरू सहिब देपासों पानी पीन वास्ते मंगया पर गुरू जी ने उस दा असल मतलब समझ के फरमाया के हे बेटा तेरे वास्ते होने थे पानी नहीं होन तेरा पानी तेरे बड़े पाई दे पास है ए बचन सुनके साहिब जदा जुजार सिंग जी मार के गुरु साहिब दे सामने मैदान जंग वेच शहीदी हासल कीती। इतने चिरनू रात पै गई ते गुरु साहिब ने चार सिखानू चोही पासी रात पर तीर चलावन दा हुकम दिता। ते अपनी सारी पशाक सामत सेंग नू दे के उथे छड्या ते आप रात नू ही उथो नंगे पैरी पेस पल्ट के निकल तुरे रात दे वक्त नंगी पैरी चारियां पहाडियां हजारां तकलिफां उठा के उच्च दे पीर बन के कईयां दिना दे विच आलमगीर पिंड प आदमी पेज के शोटे साहिवजाद्या दी ख़वर मंगाई जो उसने आके इस तरह सुनाई महाराज जी जिस वक्त नंदपुरों निकले सी तना साहिवजदा जुरावर सेंग जी उस वक्त अठ बरस दे सी ते साहिवजदा फते सिंग जो के छे बरस दे सी ते वड़ी मात गुजरी जी समेत बहुत सारे जेवर अपने कारदेर सो ये दे नाल खेडी पिंज पुझ गए आते दोस्ट ब्रह्मना ने तनता लाल्च करके आप रख लिया ते दोहां साहिव जाद्या नू नाजम सरे इंदे कोल पकड़वा देता नाजम दोस्ट माता साहिव नू किले विच कैद किता ते दोहां साहिव जाद्या नू अपने रूप रूप बुला के आखान लगा के जे कर मुसल्मान बाण जो तो हड़ा चुटकारा ने नहीं ता सकते तकलिफां देके मारे जाओंगे ये सुनके दोहां ने आख्या पाप पी असी उस हरगोबिंद साहिव जी दे पड़ पोत्रे ते उस गुरू तेग भादर जी दे पोत्रे हों होके तरमनू लाज लाईए ते छोड़े चिर जीवन दे वास्ते अतरमी होके मरिए ओड़क सरहांद दे नाम जने हुकम देता क ये इननू कांद जे चुन देू दोहां साहिव जादयानू गाज गाज दी वेथते खड़े करता दे दोहां दे गिर्द कांद चिनी जान लगी ज़दो गोड़ेम था कांद चिनी गई ता नाजम ने फिर आख्या हजे भी वेला है जब मुसलमान बण जो था साहिव जाद की ओ नाजम दी गल मन गए कदे ने सगों उस वेड़े साहिब जाद्यान दे मूच ओ ए अवाज निकली के पापी चला जा साधे मत्थे ना लगते अपने इस पाप दे कामनू छेती पूरा होन दे गुरू जी जदो माता गुजरी जी इस परकार दी खबर सुनी ता हो कि ले दे विच्चों छाल मार के मर गए जदो गुरू साहिब ने खबर सुनी ता एक कड़ी प्रयंत चुप चाप रहे ते कुछ ना भूले फिर अख्या के ओता सदाई जीम दे हानो नने तरम दी रख्या वास्ते स्रीर दिते प्रांतु मसूम बच्चया नो निर्दोश मारना हर एक मजभ ते तरम दे वरुद्ध है नाजम ने एहे बहुत पारी पुल किती है सो इस दाफाले होवेगा के ए जुलम दा राज जल्दी नस्ट हो जावेगा ते शेरान या इटां सतलोज पार जानगी है सो सब सच होया राज भी जन्दा रहा ते सिखाने सरहंदनू भी बरबाद करता ते अंग्रेज्जा ने उत्थों दे टठे हुए मकान खरीद के सतलोज पार इटां पुचाईयां मज्य दे सिखान गुरु साहिब दे कश्टा दा हाल सुनके गुरु साहिब देवल तिन चार सो जुआन हत्यार बंद करके पेज़े और कर कै कर लिया कि तुरकान नाल आपने लड़ाई जो किती पारी पुल किती है होण आप केहा मन्नों था पाथशा दे नालापदी सुला करा दिये गुरु साहिब ने गहल सुनके उत्तर देता है कि मैं जगत दा राजपो गंड़ी नहीं आया जो तोड़े पिछे लगगा मैं ता पिता दा हुकम मन्ना है मुझायल ए उत्तर सुनके तुरे रस्ते चुनन पता लगया कि नवाब सरहिंद कई हजार फौज लेके गुरु जी देना लड़न आ रहा है कुछ सिंगा ने यही विचार के सूरा सो पहचानी है जो लड़े दीन के हेत पुर्जा पुर्जा कट मरे तबो ना चाड़े खेत आपो विचसला किती जद एक दिन जरूर मरना है ता यहो ना ता गुरु देता हो मरिये परे सोच के कुछ चालीक पुर्खिक तीवी निकल बाकी सब खिसक गे जिते आज कल मुक्ती सर है इते मलेया ते कंडालेया दा एक पारीबन सी इते मोर्चा बनालेया बिर्शापुर कपड़े पा एचालीक लुक के बैठ गे जदों फौज कोडों दी लंगन लगे ता बंदुखा चलाईया तुरुक सेना डाड़ी कबराई पर तर्मी जोद्या ने जोशनू कौन रोके सिक जन्ना तोड़के लड़े जदों समान मुक्यात तलवारां लेके जाको से अडाड़े आहू लाहे दोख को परे एक टिब्बे पर गुरु जी बैठके देख रहे सी उनना ने भी कुछ फौज कली गल की हजारा श्पाईया वर्वागे सुबत नस गया क्योंकि उस दे बंदे गिर्दे तीक तक पानी ते खाना नहीं सी ते फौज फुट गई और एक चांब सी जो गुरु जी के हथ सी हुन गुरु जी उथे आये और चाली सिंगा ने जो तरम दे हे लड़ मोड लए सी मुँ पूँज पूँज के असीसा देतिया ते पंज हजारी ते दस हजारी के हा इनना विचो महा सिंग नामे एक सिंग सिसक रहा सी गुरु जी ने मूच पानी पाया ते जरा होशाई तद गुरु जी ने केहा कुछ वर मंग। तवस प्रेमी ने केहा कि अनंदपूर दे विच जो कागत सिखाने दिन चड़े इनन दा ससकार करके मुक्ते खिताब दिता और थाओ दा नाव मुक्त सर पै गया जिते हुन नगर वस्दा है ते मागी दा मिला लगदा है फिर इत्थू गुरु साहिब दिनने बेंट आधिकां विचो हुन दे ते कई प्रकार दे कौतक कर दे शिरी अबचल नगर तरफ चले गए उत्थे सत्संग दा पर चार किता एक दिन गुदावरी दे पास एक मादोजास नामे बिरागी दा स्थान दे विच जाके उनने ज दूदे प्लंग ते बैठे और सिंगा नूँ उस दे बकरे चटका देंगा तरदितियां बिरागी किते बार गया होया सी खवर सुनके लगा प्लंग नू उल्टांटे जोर्नल पर कोई वान आ गई तद हाथ जोड के हाजर होया गुरु साहिब जी ने पुछया के तू कौ देखे एक तलवार देखे पंज सिंग नाल करके कहा जातरम युद करके देशनू शुटकारा बक्ष पर देख जती रही गुरु नाबणी सच बोली सर्व खाल से दी सलाविच रही जिव रुद चलने हो तो तेरे कुठाली गल जाएगी सत बचनकर नेमतर सीस निवा पंडे जान दिया गुरु की हाजरी परी साधिक हीरा गुरु जी नूँ नजर किता गुरु जी ने नदी दे विच सिटता जनों पाथ्या को शुदास होया तो गुरु जी ने उसनों सारा काट हीरे अना दिखाया थान दाना हीरा काट पह गया एक और ही नगीना काट आदिक नाओ है पंजाब दे विच उन खवराई के बंदे ने खालसा कठा करके तुर्क दमन दे काम विच खूब त्रक्की कर ली है एथे भी शिरी सत्गुरु दे पास दो पठान गुल खा, अतुल्ला खा, नौकर से जिना दे बाप पैंदे खानू गुरु हर्गोविन साहिव जी ने जंग विच मारया सी एदो में पठान हमेशा तांक विच रेंदे सी के जदों ही मुक्का मिले तादू अपने बाप दा बदला लेलें एक दिन गुरु साहिव तंबूच सुत्ते पैसी ते इना नू मुक्का मिल गया ते गुलखा निमक हराम ने गुरु साहिव दे पेट दे वेच कटारी जामारी जिस करके जखम आ गया और जखम जरा नू बुला के सिवाया गया परनतू अज जखम कच्चाई सी के बादश ने दो तनुख दो दो टांक ते गुरु साहिव दे पास पेजी गुरु साहिव ने जद उननू जोर जोर नल खिचया ता जखम फिर खुल लगया जद पी जरा ने मुड स्योना चाया पर गुरु साहिव ने फिर नसवाया सम्मत सतारा सो पैसट बिक्रमी कतक सुधी पंज जिनू इश्नान करके नवीन बस्तर सजाए अते कोडे नू भी इश्नान कराके जेवर पुआए आप सब बस्तर शास्तर पैन के दिवान लगाया अते शिरी गुरु गुरंत साहिव जिदे प्रकाश करके पंज पैसे अते नारियल अग्येतर के मथा टेक देता ते मुहों एहे अवाजगीती दोहरा आग्यापई अकाल की तबीच लायो पंथ सब सिखन को हुकम है गुरु मान्यों गरंथ ते फिर बहुत सरा कड़ा प्रशाद कराके वरताया ते चंदन दी एक वड़ी सारी चिखा बनवाती ते उस दे गिर्द गिर्द कनात तना दिती जदों आ आए तन सबना ने सिखाने आख्या के कनात दे अंदर कोई ना आवे ते साधी चिखा कोई ना फ्रोले ते साधी समाद कोई ना बनावे एह हुकम दे के आप कनात दे अंदर चले गए ते अंदरों ए अवाज आई शिरी वाहिग्रु जी का खालसा शिरी वाहिग्रु जी की फते अंत विच गुरु साहिव देंगे प्राटसना कीती जन्दी है कि ये कलगी तर महारा जिस प्रकार आपने कश्ट सहार के ये पंथ रचया उसे तरह आप इस दे ली हमेशा सहाई होके ब्रधी कर दे रहो ता आपना द्रिड विश्वाश इनक दे रिदे दे विच पर दे के जिस करके ए लोग थोड़े उपकारा नों याद करके सच्चे सिखा सिंगा मनन दी कोशिश कर तन मन ते तन दी कर दी रहन बुले सोने हाल साथ श्रियका